Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। 15 अक्टूबर 2022 को UPSSSC PET का एग्जाम हुआ है, तो इसकी आंसर की को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जो फर्स्ट शिफ्ट की आंसर की है उसको डिस्कस करेंगे, तो आप इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से और लास्ट तक देखिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ डाउनलोड करना हो तो दोस्तों ऐप पर हमारे इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो दोनों जगह इसका पीडीएफ मिल जाएगा, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जो आपका पेपर था वो पीडीएफ फॉर्म में था, लेकिन उसमें कुछ चीजें स्पष्ट नहीं थी, तो उसको स्पष्ट करने के लिए दोस्तों इस प्रकार से आपका पेपर बनाया गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो था वो इस पैराग्राफ के आधार पर था। पैराग्राफ के आधार पर हमें क्वेश्चन का आंसर देना था। तो जो पहला क्वेश्चन है उसका सही जवाब क्या होगा? सत्य रूपी परमेश्वर की रत्न चिंतामणि करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन जो है, गद्यांश में चिरस्थायी शब्द का कौन सा विलोम शब्द प्रयुक्त हुआ है? क्षण भंगुर। अगला क्वेश्चन है, सत्य की तलाश कैसे की जानी चाहिए? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, श्रद्धापूर्वक अंतः विद्यमान सत्य के मार्ग पर आगे बढ़ते हुए इस सत्य का साक्षात्कार करें। अगला प्रश्न है, जिज्ञासु को सत्य एवं अहिंसा के पथ पर चलते समय संकटों का सामना कैसे करना चाहिए? तो इसको इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी संकटों को सहते हुए निमित्त नाश किए बिना आगे बढ़ना चाहिए। ठीक है, तो चार का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। फिर है क्वेश्चन नंबर फाइव, सत्य और अहिंसा के मार्ग को अस्सी की धार पर चलने के समान क्यों बताया गया है? आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि सत्य और अहिंसा का मार्ग जितना सीधा है उतना ही तंग है और इस मार्ग पर चलना अत्यंत कठिन है। देखिए दोस्तों, अब आपको एक पैराग्राफ में क्वेश्चन दिया गया था, उसके आधार पर कुछ क्वेश्चन बताने थे। ठीक है, तो ये मैथमेटिक्स के क्वेश्चन है, इसमें हम केवल आपको आंसर बताएंगे, सॉल्व नहीं करेंगे। ठीक है, सॉल्व करेंगे तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। केवल हमें इसके आंसर जानना है, आंसर की देखनी है कि इसकी आंसर की क्या है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सेवन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एट का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, और फिर नाइन का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, और फिर इसी प्रकार से दसवें का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, ग्यारहवें का जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, बारहवें का जो आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, तेरहवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, चौदहवें का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। पंद्रहवें का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। सोलहवें का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। सत्रहवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। अठारहवें का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। और उन्नीसवें का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है बीसवें का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी और इक्कीसवें का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। इसी प्रकार से 22 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। 23 का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। 24 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी और 25 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है छब्बीसवां, ये दोस्तों जीके जीएस का क्वेश्चन है। तो निम्नलिखित में से कौन सा वह व्यक्ति है जिसका नाम देवनाम प्रिय या प्रियदर्शी भी कहा जाता था? तो जो मौर्य सम्राट अशोक है उसे देवनाम प्रिय या प्रियदर्शी के नाम से भी जाना जाता था। संगमरमर पर पियत्रा ड्यूरा या पित्रा दूरा या रंगीन पत्थर की जड़ाई का काम किसके समय पर लोकप्रिय था? तो शाहजहां के समय पर लोकप्रिय था। निम्नलिखित में से किस युग में तांबे का पहली बार प्रयोग किया गया था? तो ताम्रपाषाण युग में। निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था? राजगीर में। दांडी नमक यात्रा के दौरान निम्न में से किस सामाजिक कार्यकर्ता ने गांधी जी को आंदोलनों में केवल पुरुषों तक सीमित न करने के लिए राजी किया था? तो कमला देवी चट्टोपाध्याय ने। जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई तब भारत पर किसका शासन था? तो मुगल सम्राटों का शासन था। भूदान ग्रामदान भूदान ग्रामदान आंदोलन निम्नलिखित में से किसके द्वारा शुरू किया गया था? विनोबा भावे के द्वारा। प्रसिद्ध युद्ध का नारा चलो दिल्ली किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने। राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति निम्नलिखित में से किस क्रांति के साथ हुई? फ्रांसीसी क्रांति। सरकार के निम्नलिखित में से किस अधिनियम के कारण बंबई से सिंध प्रांत का निर्माण हुआ? तो इसका आंसर है भारत सरकार अधिनियम 1935। भारतीय मानक समय जीएमटी यानी ग्रीनविच माध्य समय से आगे है, कितना आगे है? साढ़े पांच घंटे आगे है। निम्नलिखित में से कौन सा जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाला आर्थिक कारण नहीं है? पानी की उपलब्धता। विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट किसके बीच है? नेपाल और तिब्बत के बीच है। निम्न में से भारत में अक्टूबर की गर्मी का मुख्य कारण क्या है? तो उच्च आर्द्रता से जुड़ा उच्च तापमान।
किसी भी विकासशील अर्थव्यवस्था के प्रारंभिक चरणों में अधिकांश गतिविधियां क्षेत्र से संबंधित होती हैं, प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित होती है। निम्न में से कौन सा हरित क्रांति की रणनीति का हिस्सा था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी यह सभी। निम्न में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? कोसी नदी को। भारत की पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम स्वीकृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा दी गई थी? राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा। भारत की संघ कार्यकारिणी में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? राज्यों के चीफ मिनिस्टर। निम्न में से कौन सा एक वाणिज्यिक बैंक नहीं है? तो जो सीडीबी है वो एक वाणिज्यिक बैंक नहीं है। निम्न में से कौन सा सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम संसद के तहत एक विशेष कानून पारित करके स्थापित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 46 का, वो होगा ऑप्शन नंबर सी, वैधानिक निगम। निम्न में से किसे किसी केंद्र शासित प्रदेश में उच्च न्यायालय स्थापित करने का अधिकार है? संसद को। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारतीय संविधान के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना और गठन के बारे में बताता है? तो अनुच्छेद 124। खालिस्तान के पास मौलिक अधिकार को लागू करने की शक्ति है तो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के पास। भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग निम्नलिखित में से किस मंत्रालय के अधीन है? तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, इनमें से कोई नहीं। निमोनिया मानव शरीर के निम्नलिखित में से किस अंग को प्रभावित करता है? तो यह फेफड़े को प्रभावित करता है। निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति रेशा नहीं है? तो जो नायलॉन है वो वनस्पति रेशा नहीं है। तारों का रंग निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? तो उसके तापमान पर निर्भर करता है। निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है? तो green house gas global warming के लिए जिम्मेदार है। अब ये मैथमेटिक्स की क्वेश्चन फिर से आ गए, तो आप इनको ध्यान से सुनते जाइएगा। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर नहीं है अभी, जब भी इसका राइट आंसर आ जाएगा तो कमेंट बॉक्स में बता दिया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है छप्पनवा, इसका सही जवाब होगा क्या? ऑप्शन नंबर डी, 20%। अगला क्वेश्चन है परिणामों का औसत 46 है और इसको सॉल्व करना है तो सॉल्व नहीं कर रहे, केवल हम इसका आंसर बता रहे हैं। तो संतावन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। फिर अंठावन क्वेश्चन है नहीं है। उनसठ जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर क्या होगा? पादप कोशिका भित्ति निम्नलिखित में से किससे बनी होती है? तो सेल्यूलोज से बनी होती है। फिर अगला क्वेश्चन है साठवां, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी। और फिर है किस विकल्प में सभी शब्द परस्पर पर्यायवाची हैं? तो पार्वती या रुद्राणी या भवानी, तो ये परस्पर पर्यायवाची हैं। किस विकल्प में सही विलोम योग्य है? तो इसका आंसर होगा नूतन पुरातन। ख्याली पुलाव पकाना मुहावरे का अर्थ है असंभव बातों की कल्पना करना।
महर्षि शब्द का सही संधि विच्छेद बताइए। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा चौसठ का, वो होगा ऑप्शन नंबर बी महाधन ऋषि। किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ अर्थभेद सही नहीं है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा पैंसठ का, वो होगा ऑप्शन नंबर बी अवलंब अविलंब। फिर देखिए दोस्तों इंग्लिश के क्वेश्चन पूछे गए थे, तो ये पैराग्राफ है और फिर उसके आधार पर कुछ क्वेश्चन के आंसर देने थे, तो आप पैराग्राफ देख लीजिएगा आपके किस क्वेश्चन में है ये। और छियासठ का जो राइट आंसर होगा वो होगा नो। फिर अगला क्वेश्चन है सड़सठवा, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा सड़सठ का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। फिर है अड़सठवां नंबर क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। फिर दोस्तों रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन हैं, तो उनहत्तर का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? Option number A. फिर सत्तर का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। इकहत्तर का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। फिर दोस्तों इसमें सैनोनिम्स बताना है पार्टियल का, तो सैनोनिम्स क्या हो जाएगा पार्टियल का, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। फिर दोस्तों तिहत्तर का जो राइट आंसर होगा वो भी कमेंट बॉक्स में बता दिया जाएगा। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। पचहत्तर भी रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो इसका भी राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बता दिया जाएगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ध्यान से सुनिएगा क्वेश्चन क्या था। निम्नलिखित में से किस देश ने अगस्त 2022 में ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास किया है? तो अमेरिका ने किया है। अगस्त 2022 में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन निम्नलिखित में से किस शहर में किया गया था? तो करंट अफेयर्स में आपको पढ़ाया था, पुणे में किया गया है। निम्नलिखित में से किस देश के वैज्ञानिकों ने पहला कृत्रिम भ्रूण तैयार किया है? तो यह अभी हाल ही की न्यूज है, इजराइल के वैज्ञानिकों ने ऐसा कार्य किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस राज्य में आई आई बी एक्स लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा 79 का जो राइट आंसर होगा वो होगा गुजरात। आजादी का अमृत महोत्सव के तहत बढ़े चलो अभियान निम्नलिखित में से किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, संस्कृति मंत्रालय के द्वारा। भारतीय सेना ने जुलाई 2022 में नामक एक अखिल भारतीय उपग्रह संचार अभ्यास का आयोजन किया है, तो उसका नाम क्या था? स्काईलाइट। क्या था उसका नाम? स्काईलाइट। निम्नलिखित में से किन दो शहरों के बीच आकाशा एयरलाइन की पहली उड़ान का उद्घाटन किया गया? तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा बयासी का, वो होगा ऑप्शन नंबर डी, मुंबई से अहमदाबाद।
निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में पहला हर घर जल प्रमाणित राज्य बन गया है? तो ये बहुत ही क्वेश्चन है, कल के ही करंट अफेयर्स या कल या परसों के करंट अफेयर्स में ये पढ़ाया था। हर घर जल प्रमाणित राज्य कौन है? गोवा है। निम्न में से कौन भारत का पड़ोसी देश नहीं है? तो दोस्तों यूएई जो है वो भारत का पड़ोसी देश नहीं है। निम्नलिखित में से किस आईआईटी ने भारतीय भाषा प्रौद्योगिकी को आगे बढ़ाने के लिए फिर ए फोर भारत में नीले कणी केंद्र की शुरुआत की है? तो इसका राइट आंसर होगा पचासी का, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मद्रास, यानी आईआईटी मद्रास। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। किस केंद्रीय मंत्री की अध्यक्षता में चंडीगढ़ में नशीली दवाओं की तस्करी और राष्ट्रीय सुरक्षा पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया है? अमित शाह। लोकसभा में पद धारण करने की न्यूनतम आयु है कितनी? पच्चीस वर्ष। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? तो दोस्तों माजुली द्वीप। कौन सा है? माजुली द्वीप। निम्न में से हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? तो दोस्तों हंगरी की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? Option number A Hungarian forint. स्वतंत्रता के बाद भाषा के आधार पर बने भारत के पहले राज्य का नाम क्या है? आंध्र प्रदेश। निम्न में से किसने प्रसिद्ध पुस्तक पावर्स ऑफ द माइंड लिखी है? तो पावर्स ऑफ द माइंड किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही जवाब होगा option number C Swami Vivekananda के द्वारा। U N F triple C का अर्थ निम्नलिखित में से क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी यानी United Nation Framework Convention of Climate Change. नौटंकी निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक नृत्य है? तो नौटंकी उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी स्विट्जरलैंड में। देखिए दोस्तों, अब हिंदी के क्वेश्चन है कुछ, इसमें भी आपको एक पैरा पढ़ना था और पैरा के आधार पर क्वेश्चन के आंसर देने थे। तो छियानबे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। संतानबे का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। और फिर अंठानबे का जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। और फिर इसी प्रकार से निन्यानबे नंबर का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्र का इतिहास, गरिमा, संस्कृति, सभ्यता, पूर्व। अगला क्वेश्चन था निन्यानबे नंबर क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्र का इतिहास, गरिमा, संस्कृति, सभ्यता, पूर्वजों के विचार, अनुसंधान आदि तात्कालीन साहित्य के द्वारा ही जाने जा सकते हैं। और जो लास्ट क्वेश्चन था तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो दोस्तों ये थे UPSSSC PET का जो पंद्रह अक्टूबर को एग्जाम हुआ है, तो उसका फर्स्ट शिफ्ट का आ, आंसर की है, तो इसको आप डाउनलोड कर लें हमारे ऐप पर। ऐप को सबसे पहले डाउनलोड करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, या फिर आप गूगल प्ले स्टोर से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसका जो सेकंड शिफ्ट की जो आंसर की है वो भी जल्द अपलोड कर दी जाएगी, तो आप जरूर देखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।